मेरे प्यारे बच्चे आज का दिन तुम्हारे लिए बड़ा ही सुप साबित होगा क्योंकि तुम्हारे और वो खुसियां बढ़ रही हैं और जो तुमने अपने मन में स्रध्धा का दीपक जलाया है उसे यूही चलाए रखना मेरे बच्चे तुम्हारे बापा जानते हैं कि तुम क्या चाहते हो और तुम्हारे लिए मैंने वो सकती भेड़ती है जिससे तुम्हारे अंदर कोई भी बुरे विचार नहीं आ सकते मेरे बच्चे ये ऐसी सकती है कि संसार की कोई भी बुराई तुम्हे सामिल नहीं हो सकती और ये तुम्हे सुरक्षित रखेगी क्योंकि तुम पूरी तरह से पवित्र हो और तुम्हारे मन के विचार भी बहुत पवित्र है इसलिए मैंने तुम्हारे खिर्दय में निवास किया है मेरे बच्चे तुम मुझे पुरे दिल से स्वीकार करते है और तुम्हारी चितनी स्रधा है तुम उसे मुझे प्रेम पूर्वक चढ़ाते हों वो भी मैं प्रेम पूर्वक स्विकार करता हूँ मेरे बच्चे कोई है जो तुम्हारे लिए बहुत दूआ करता है मुझसे अपनी प्रात्नाओं में मांगता है कि तुम्हें सुरक्षित रखने के लिए तुम्हें सारे सुक देने के लिए मुझसे प्रात्ना करता है जो तुम चाहते हो वो तुम्हें मिल जाए वो बस यहीं मांगता है तो हाँ बच्चे तुम और तुम्हारे चाहने वाले अपना सब कुछ मेरे चरणों में रखकर निश्चिंत रहो क्योंकि मैं यह चाहता हूं कि तुम परिशान ना हो और अपने मन में एक आनंद और उत्साह बनाए रखो अपने कर्मों में मन लगाओ क्योंकि जब तुम अच्छे कर्म करते हो तो इश्वर भी तुम्हें आसिरवादों से परिफून करते हैं मेरे बच्चे अब तुम्हारा वो समय सुरू हो रहा है जो तुम्हारे लिए चमतकारों से भरा रहेगा बाबा के चमतकार तुम अपनी आखो से देखोगे और कई अनुभव तुम प्राप्त करोगे तुमने मुझबर विश्वास किया है ना स्रद्धा रखी है ना तो उसका फल भी बाबा तुम्हें देने जा रहे हैं मेरे बच्चे तुम्हारे बाबा चाहते हैं कि तुम और तुम्हारा पूरा परिपार हमेशा सुक समरिद्धी से परिपूर हो और जो तुम नया काम करना चाहते हो उसे सुरू करो उसमें मैं तुम्हारा सहायक रहूंगा मेरे बच्चे अभी तुम्हारे रास्ते में एक बड़ी खुश खबरी है जो तुम तक चल्ध ही पहुशने वाली है मेरे बच्चे तुम्हारे द्वारा उठाया गया हर एक कदम मैं उस प्रगति की ओर बढ़ाना चाहता हूं वो खुश खबरी तुम्हें जल ही प्राप्त होगी सब कुछ तुम्हारे मन के अनुसार होने जा रहा है खुश रहो और हमेशा मुस्कुराते रहो मेरा अशिर्वात हमेशा तुम्हारे साथ है